जब आप दौड़ते हो, है ना, जब आपके पास दस जने होते हैं ना, तो आप कहीं ना कहीं लगते हो कि यार मैं कहीं हार ना जाऊं, है ना। पर जब आप अकेले दौड़ते हो, तेज स्पीड से दौड़ते हो, तो आपको कहीं ये फील नहीं होता है। हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit है। pariksha pe charcha इस टॉपिक पे मुझे लगा कि आप सभी से बात करनी चाहिए, क्योंकि कोई भी स्टूडेंट ग्रेजुएशन कर रहा होता है, साथ साथ में मैं हमेशा बोलता हूं कि आपको किसी न किसी एग्जाम की तैयारी करनी चाहिए, चाहे आप प्राइवेट सेक्टर में चाह रहे हैं, चाहे आप गवर्नमेंट सेक्टर में जा रहे हैं, कहीं ना कहीं आपको कुछ न कुछ एक्स्ट्रा जरूर करना चाहिए। खास करके अगर आप इंजीनियरिंग कर रहे हैं या फिर आप बीएससी कर रहे हैं, तो आपको मास्टर्स के लिए जैसे IIT JAM या GATE एग्जाम की तैयारी करनी चाहिए। अगर आपको लगता है कि नहीं सर मुझे मास्टर्स नहीं करना है, मैं कुछ और करना चाहता हूं, मैं upsc करना चाहता हूं, मैं ssc cgl की तैयारी करना चाहता हूं, मैं दूसरे कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करना चाहता हूं, भैया करिए, कोई समस्या नहीं, पर कुछ न कुछ करो। अगर ग्रेजुएशन के साथ आपने कुछ एक्स्ट्रा नहीं किया तो भैया वो डिग्री किसी काम की नहीं है। मैं बच्चों को देखता हूं, क्योंकि मेरे को लगभग पंद्रह से सोलह साल पढ़ाने का एक्सपीरियंस है, भैया आप ग्रेजुएशन तो करते हो पर वो तीन साल पूरा का पूरा आप या चार साल आप पूरा का पूरा खराब कर देते हो, आप साथ में किसी चीज की एक्स्ट्रा तैयारी नहीं करते हो। भैया अगर आप प्राइवेट सेक्टर में भी जा रहे हो तो कहीं ना कहीं आपको हर साल कुछ ना कुछ नई स्किल सीखनी चाहिए, सो that कि किसी भी कंपनी में जाओ तो यार आपको वो बंदा सीधा ले ले, हायर कर ले, राइट। या अगर आप मास्टर्स करना चाहते हैं आईआईटी से, बहुत सारे बच्चों का रहता है भैया इलेवन ट्वेल्थ तो आपने जेई के लिए जान लगा दी, पर जैसे ही आप ग्रेजुएशन पे आते हो भैया उसके बाद भी आपके पास मौका होता है आईआईटी में जाने का मास्टर्स के लिए, चाहे GATE के थ्रू एमटेक करने जाओ, चाहे फिर IIT JAM के थ्रू एमएससी करने जाओ, तो यार करना चाहिए, क्योंकि ये भी एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। खैर मुद्दे की बात करते हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो स्टूडेंट डीमोटिवेट बहुत जल्दी हो जाता है। क्यों डीमोटिवेट होता है? क्योंकि आपकी क्लास के अंदर साठ बच्चे हैं, उसमें से आप दो से तीन बच्चे एक्स्ट्रा कुछ न कुछ कर रहे होते हैं, सत्तावन एंजॉय कर रहे होते हैं, कभी कॉलेज को एंजॉय कर रहे होते हैं, मजे कर रहे होते हैं, पार्टियां कर रहे होते हैं, पिकनिक कर रहे होते हैं, तुम तीनों पढ़ाई कर रहे होते हो, है ना। तो कहीं ना कहीं आपको लगता है कि यार हम मूर्ख हैं, हम फालतू टाइम वेस्ट कर रहे हैं, हमें भी जिंदगी का एंजॉय करना चाहिए। पर मैं बताना चाहता हूं कि अगर आप स्टूडेंट लाइफ में कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट्स करोगे तो कहीं ना कहीं फ्यूचर में आपको एक्स्ट्रा पे करने वाला है। तो पहली बात तो इस चीज को लेके हमें मोटिवेट होना चाहिए, है ना। हमें डीमोटिवेट होने की जरूरत नहीं कि यार लोग एंजॉय कर रहे हैं, मैं तो कुछ नहीं कर रहा हूं, है ना। क्योंकि ये स्टूडेंट लाइफ के साथ साथ ये चीजें करना अति आवश्यक होती है। सबसे पहला जो स्टूडेंट का डीमोटिवेशन का कारण ये होता है कि मेरे साथ वाले मजे कर रहे हैं, मैं पढ़ाई कर रहा हूं। एक और चीज होती है कि इनसिक्योरिटी, यार मैं इस एग्जाम की तैयारी तो कर रहा हूं, अगर मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ तो क्या होगा। तो यार मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि किसी भी एग्जाम की तैयारी करो, सिलेक्शन हो ना हो, पर उससे कुछ न कुछ सीख हमेशा मिलती है। मान लीजिए अगर आप GATE एग्जाम, मान लीजिए अगर आप GATE एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आप इंजीनियरिंग स्टूडेंट हो या मैथ्स या फिजिक्स या केमिस्ट्री के किसी भी सब्जेक्ट के स्टूडेंट हो, भैया अगर आप GATE एग्जाम की तैयारी करोगे तो आपके कंसेप्ट्स क्लियर होंगे। जो आपने इंजीनियरिंग के दौरान या अपने ग्रेजुएशन के दौरान पढ़ा है वो क्या पढ़ा है, previous year question, important topics, exam में लिख के आ गए 85%, 95। आजकल इंजीनियरिंग और बीएससी वाले बच्चों की परसेंटेज मतलब 85 90 तो यही है, मजाक समझ रखा है ना। पर उनको सब्जेक्ट नॉलेज नहीं होता है, क्योंकि आपने सब्जेक्ट को सिर्फ एग्जाम पास करने के लिए पढ़ा है। मैं एक यूट्यूबर हूं और मुझे पूरा पता है इस चीज़ के बारे में कि बच्चा एग्जाम से पहले पढ़ाई करता है और मार्क्स लेके आ जाता है, बाकी साल भर तुम लोग मजे करते हो। तो मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि अगर आप GATE एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या जैम एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या भैया कोई और भी तैयारी कर रहे हो, अरे कुछ तो सीख रहे हो, वो फ्यूचर में कहीं ना कहीं काम आने वाला है। नॉलेज हमेशा जाया नहीं जाता, वो कहीं ना कहीं फ्यूचर में रीपे करता है। तो आपको कभी भी ये सोचने की जरूरत नहीं कि अगर मैंने इस एग्जाम की तैयारी करी और मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ तो मेरा क्या होगा। अरे भैया सीख मिलेगी, है ना। असफलता भी हमें बहुत कुछ सिखाती है और नॉलेज तो अपग्रेड हो ही रहा है ना। आप दूसरे लोगों से अपने आप को डिफरेंशिएट कर रहे हो। अगर आप 60 बच्चे और 3 जने उस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भैया आप 3 वैसे भी ऊपर हो गए उनसे, आपको उसका माइलेज फ्यूचर में मिलेगा ही मिलेगा। हो गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप कहीं ना कहीं आगे जाओगे तो आपका कॉन्फिडेंस होगा यार मुझे सब्जेक्ट आता है। अगर आप किसी प्राइवेट सेक्टर में भी इंटरव्यू देने गए तो यार इंजीनियरिंग के स्टूडेंट और आपको सब्जेक्ट नॉलेज है, भैया बंदा क्वेश्चन सब्जेक्ट का ही पूछेगा, राइट, तो वो आपको आता है। तो यार ये आपको समझने की जरूरत है। तो हमेशा नॉलेज कहीं ना कहीं रीपे करता है। एक और सबसे बड़ी बात होती है कि जो स्टूडेंट जितनी मेहनत करता है वो उतना ही डिमोटिवेटेड फील करता है, क्योंकि जिसने तैयारी नहीं करी है उसके पास डिमोटिवेट होने का कोई रीजन ही नहीं है, क्योंकि उसको कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है। तो स्टूडेंट अगर एग्जाम की तैयारी मेहनत के साथ करता है वो उतना ही डिमोटिवेट होता है। तो आपको ध्यान देने की जरूरत है कि अगर हम किसी भी एग्जाम की बात करें, मान लीजिए मैं आपके सामने CSIR NET exam की बात करता हूं, भैया 35,000 स्टूडेंट्स इस एग्जाम को देते हैं, पर सीरियसली तैयारी करने वाले जो बच्चे होते हैं वो 10% होते हैं, मतलब 3500 बच्चे इस एग्जाम की सीरियसली तैयारी कर रहे होते हैं और लगभग उसमें से 700 स्टूडेंट्स नेट या नेट जेआरएफ क्वालिफाई करते हैं। कंपटीशन आपका 35,000 से नहीं है, कंपटीशन आपका 3500 से ही, ये समझने की जरूरत है। तो आपको ये डीमोटिवेट होने की जरूरत नहीं कि यार इतने लोग एग्जाम दे रहे हैं मेरा सिलेक्शन। अरे भैया अगर आपने मेहनत करी है, आप साल भर से उस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो यार एग्जाम से पहले आपको कहीं डीमोटिवेट होने की आवश्यकता नहीं है। आपको ये समझने की जरूरत है कि आपका कंपटीशन उन सभी स्टूडेंट्स के साथ नहीं, आपका कंपटीशन उन स्टूडेंट्स के साथ है जिन्होंने इस एग्जाम की सीरियसली तैयारी करी, और वो लोग सिर्फ टेन परसेंट होते हैं। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है। एक और चीज हमारे पास यहाँ पे जो स्टूडेंट्स को मैं देखता हूं, डीमोटिवेशन कहां होता है, हम कंपैरिजन करना स्टार्ट कर देते हैं, यार वो तो इतनी मेहनत कर रहा है, उसके अच्छे मार्क्स आ रहे हैं। दूसरा बोल रहा सर वो इतनी मेहनत कर रहा है, उसके ज़्यादा मार्क्स आ रहे हैं, मेरे कम आ रहे हैं। उसने वो किताब एक्स्ट्रा पढ़ी, मैंने वो नहीं पढ़ा है, राइट। उसने उन सर के नोट्स पढ़े, मैंने तो वो नोट्स पढ़े ही नहीं। उसने इतने मॉक्स लगा दिए, मैंने तो लगाए नहीं। ये, ये जो, ये जो स्टूडेंट्स के साथ प्रॉब्लम होती है ना, ये कहीं ना कहीं जब आप कंपेरिजन स्टार्ट करते हो, वाली बात है ना, जब आप दौड़ते हो, है ना, जब आपके पास दस जने होते हैं ना, तो आप कहीं ना कहीं लगते हो कि यार मैं कहीं हार ना जाऊं, है ना। पर जब आप अकेले दौड़ते हो, तेज स्पीड से दौड़ते हो, तो आपको कहीं ये फील नहीं होता है। तो अगर आपको अपनी तैयारी पे कॉन्फिडेंस है तो आपको दूसरों से कंपेयर करने की जरूरत नहीं है। क्लियर है? ये आपको ध्यान देने की जरूरत है। आपको मॉक टेस्ट देने, अगर आप मॉक टेस्ट में अच्छा परफॉर्म कर रहे हो तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान देने की जरूरत है। ये हमेशा ये ह्यूमन बिहेवियर है, जब भी आप किसी एग्जाम को देने जाते हो तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। ये सबके साथ है भैया, हम भी जब देते थे हमारे साथ भी होता है। इवन कोई भी क्रिकेट प्लेयर जब ग्राउंड में खेलने आता है तब शुरू शुरू में थोड़ा सा प्रेशर में खेलता है, पर जब खेलना शुरू करता है कॉन्फिडेंस धीरे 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 बनता जाता है और लास्ट में अच्छा स्कोर हो जाता है। इसी टाइप से आपको भी सोचने की जरूरत है। अगर आप मेहनत करोगे तो भैया कहीं ना कहीं आप थोड़ा सा डीमोटिवेट फील करोगे, क्योंकि आपकी एक्सपेक्टेशन रिजल्ट के साथ हो जाती है कि मेरा तो अच्छा रिजल्ट आना ही है क्योंकि मेहनत मेहनत करिए, पर फिर आपको इनसिक्योरिटी होने लग जाती है कि अगर मैं अच्छा ना कर पाया तो मैं क्या करूंगा। तो ये समस्या होती। तो आपको इसका ध्यान देने की जरूरत है कि आपका जो कंपटीशन उन सभी स्टूडेंट्स के साथ नहीं है, आपका कंपटीशन उन स्टूडेंट के साथ है जो वेल प्रिपेयर्ड है और वो लगभग टोटल स्टूडेंट्स के टेन परसेंट ही होते हैं। मैं आपके सामने एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं। IIT JAM एग्जाम के बारे में बात करता हूं। IIT JAM exam mathematics student सिर्फ चौदह हजार देते हैं। भैया इस इंडिया में बीएससी करने वाले लोगों की संख्या लाखों में है, पर सिर्फ चौदह हजार बच्चे जानते हैं कि आईआईटी से एमएससी की जा सकती है। और चौदह हजार बच्चों में से सिर्फ दस परसेंट बच्चे ऐसे होते हैं जो इस एग्जाम को वेल प्रिपेयर्ड करते हैं, दैट इज ओनली फोर्टीन हंड्रेड। अगर आप अपने ग्रेजुएशन के साथ साथ एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ऐसी कौन सी बात है जो कहीं ना कहीं आपको डीमोटिवेट करती है, ये कमेंट करके जरूर बताइए। एंड स्टूडेंट, अगर आप IIT JAM या GATE एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मेरी बहुत अच्छी बुक है, ये अमेजॉन पे अवेलेबल है, combat test series for IIT JAM. इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।